कि मंभई के अलग अलग बस्तियों से यहां पे एजूकर्शन के राइट से लिए लोग इसां पे उपासिद हैं यहां पे उपासिद लोगों का विक्राए कि स्कूल के बच्चे यहांपर उनके हंक और अधिकार के लिए रस्ते पहाए यह कितनी बड़ी शरुल की बात है कि पढ़ाई के लिए पूल के बच्चों को रास्ते के आना पड़ रहे हैं इससे पता चलता है कि यहां की सरकारे कैसी है यहां की सरकारे क्या सोगती है जैसे हमारे कुछ समय पहले कुछ सह कारी बात कर रहे जैकि महाँच पके है अलग-अलग धुलो में स्कूल है बंज चीचाहरी है अजारों की ताजात में जिल्ला फरिशत की स्कूल है जहां पर हमारे किसान भाईयों के बच्चे पढ़ते हैं अधिवासियों के बच्चे पढ़ते हैं बंतोरों के बच्चे पढ़ते हैं अगर किसानों ने काम करने बंग करेंगे तो हम लोग खायेंगे क्या कि सरकार को किसानों की ताकत बता है कि 6 महीने तक किसानों दिल्ली में अंदोलन किया जो तीन कानून थे तो सरकार ने लागू किये थे तो वह आपीस करने पड़े उनको यह ताकत किसानों की है तो सरकार को मैं खहिनी चाहतो है कि किसानों की ताकत के अंदाजार। नहीं लगा सब्कशा प्रसूतुनुं। यह बारते लोग सँगतने बारते लोग सथा बिजर रिशंके हैं और यह बंच कम है शुक्रियाहदा करता हूँ टेत अप यहां पर आज की जो मतला है जो अलग अलगा सम्हें को लेकर है आप काफी ताद में यहां पर मुझूद है तो सरकारने जो फूल बंग किये उनका कहिना उसा है कि भाई 20 बच्चे है तो इसके लिले स्कूल बंग कर रहे लेकिन और यह जो है जो है नहीं अब अधिकार कहाई जिसे हैं पंडेमेटल राइट कहता है तो जो फंटोमेंटल राइब्स है, सविदान का जो आर्टीकल 21 फ्री है, वैसा कहता है कि 6 से लेकर 14 उमर तक है जो बच्चे है, उन्तों फ्री में और कंपल से रेजुकेशन